ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो लॉ कर रहे हैं, जो Lawstudents हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि अब हमें फ़ीस स्ट्रक्चर दे दिया गया है और हमको डेडलाइन भी दे दी है कि इससे पहले पहले हमको फ़ीस सबमिट करनी है। और उन लोगों के मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि मैं इस चीज़ पर भी वीडियो बनाऊं कि इतने शॉर्ट टाइम पीरियड में इतनी ज़्यादा फ़ीस, जबकि लॉकडाउन लगा हुआ था तो भी हम इतनी ज़्यादा फ़ीस क्यों हमें देनी पड़ रही है, इस चीज़ को भी नोटिस किया जाए। तो मैं उन लोगों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि बीसीआई ने एडवाइस दे दी है कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ अपनी जो फ़ीस स्ट्रक्चर है उसको सिंप्लीफाई कर दें, जो वो पूरी फ़ीस एक ही बारी में मांग रहे हैं इतने कम दिनों में। जैसे कि हमको कल परसों नोटिस आया और फाइव अगस्त तक हमको फ़ीस सबमिट करनी है, डेडलाइन है फाइव अगस्त। तो बीसीआई ने ये कहा है कि इसको सिंप्लीफाई कर दिया जाए, या तो टाइम बढ़ा दिया जाए या फिर इजी इंस्टॉलमेंट्स में ले ली जाए, हर महीने थोड़ा थोड़ा अमाउंट ले लिया जाए। और जो बच्चे जिनको दिक्कत है, जिनको बहुत ही जेन्युइन दिक्कत है, जो नहीं फ़ीस दे सकते हैं, क्योंकि covid19 की वजह से हमें पता है कि लोगों का इतना सोर्स ऑफ इनकम कुछ भी नहीं हो पा रहा है, उनको अपनी घर चलाने में दिक्कत हो रही है, वो साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार फ़ीस क्या देंगे, कैसे दे पाएंगे वो फ़ीस। तो इस टाइम पे बहुत ज़रूरी है हमें इन सब चीज़ों को कंसिडर करना, इन सब चीज़ों को सोचते हुए सब फ़ीस वगैरह सब कुछ रखना, क्योंकि वो बच्चे नहीं मैनेज कर पाएंगे। और फिर ये कह देना कि डी बार कर दिया जाएगा, ये तो बहुत ही मतलब I think this is not a fair deal for students, not only for lawstudents, लेकिन जो बाकी कॉलेजेस के बच्चे हैं, बाकी कोर्सेज़ के बच्चे हैं, उनकी फ़ीस को भी रिड्यूस कर देना चाहिए। और बीसीआई ने ये भी कहा कि जैसे जो लाइब्रेरी है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर फ़ीस है, वो सब चीज़ें तो अभी यूज़ ही नहीं हो रही हैं, कॉलेजेस तो बंद हैं, तो उन सब चीज़ों की फ़ीस को क्यों कंसिडर किया जाए, उनको क्यों नहीं एक्सक्लूड किया जाए। ये सब एडवाइजेस कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को दे दी गई हैं बीसीआई के द्वारा। एंड I hope कि सब, इन सब चीज़ों पर भी एक्शन लिया जाए, क्योंकि क्या है कि जब भी फ़ीस देने की बारी आती है तो ऐसा कभी भी नहीं होता है कि बच्चे नहीं फ़ीस दे रहे, सारे बच्चे डेडलाइन से पहले, टाइम से पहले ही अपनी फ़ीस सबमिट कर देते हैं। लेकिन इस टाइम पे बच्चों को बहुत दिक्कत आ रही है फ़ीस देने में, क्योंकि हमें पता है कि इस पेंडेमिक की वजह से नहीं कोई सोर्स ऑफ इनकम हो पा रहा है। उस टाइम, इस टाइम पे हमको समझना चाहिए और जो बच्चे हैं जो फ़ीस नहीं दे पा रहे उनको स्पेशली उनको डी बार ना कर दिया जाए, उनको थोड़ा और टाइम दे दिया जाए या फिर इंस्टॉलमेंट्स में पैसे ले लिए जाएं। I hope कि स्कूल, आई होप कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ इस, uh, इस चीज़ को सच में एक्शन में लाएं, क्योंकि जेन्युइनली प्रॉब्लम है, नहीं तो कोई भी ऐसा नहीं करता है फ़ीस देने के टाइम पे, सब टाइमली फ़ी पे कर देते हैं। Thank you.